Question of the day. दो चींटियां हैं A और B, किसी वृत्त के बिंदु P से विपरीत दिशाओं में चलती हैं। दोनों पहली बार 10 बजे किसी बिंदु पर मिलती हैं। तब तक चींटी A ने 60% दूरी तय कर डाली होती है। चींटी A बिंदु P पर दस बजकर बारह मिनट पर पहुंच जाती है, तो चींटी B P पर कब तक पहुंच जाएगी? सबसे पहले एक वृत्त बना लेंगे। मान लें यह बिंदु P है और यहाँ पर A और B दो चींटियां हैं। A चींटी इधर चल रही है और B चींटी इधर चल रही है। दोनों 10 बजे इस बिंदु पर मिलती हैं। A जो है वो 60% दूरी तय करके आती है, अतः B 40% दूरी तय करके आती होगी। तो चलिए मान लेते हैं वृत्त की परिधि 10x मानेंगे। किसी समय में, अब जितने समय में A ने 60% दूरी तय करी है, अर्थात A द्वारा दूरी 10x का 60% 6x, उतने समय में ही B तय करेगी दूरी 4x, अर्थात स्पीड का अनुपात A upon B six x upon four x, तीन बटा दो। दोनों 10 बजे इस बिंदु पर हैं। चींटी ए दस बजकर बारह मिनट पर P पर पहुंच जाती है, अर्थात 4x दूरी तय करने में उसे 12 मिनट लगते हैं। तो चींटी ए 4x दूरी 12 मिनट। यदि चींटी ए 6x दूरी तय करेगी तो चार तिया बारह, तो छह तिया अठारह मिनट लगेंगे। अब जब चींटी बी यहां पर होगी तो उसे शेष दूरी 6x तय करनी है, अर्थात चींटी बी को 6x दूरी कितना समय लगेगा? जब चींटी ए को 6x में 18 मिनट लगते हैं तो चींटी बी को 18 गुणे तीन बटा दो लगेगा, चूंकि चाल का अनुपात तीन बटा दो है। दो नाम अठारह और नौ तिया सत्ताईस मिनट। अतः चींटी बी पहुंचेगी दस बजकर सत्ताईस मिनट पर।